आप में से किसी दोस्त ने मुझसे पूछा था कि हमें बताइए कि किस तरीके से मैं अपने फ़ोन में अपने keyboard और mouse को एक साथ यूज़ कर सकता हूँ। तो आज की इस video में हम इसी बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस video को शुरू करते हैं। तो video शुरू करने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, आप इस video को ज़रूर से पूरा देखिएगा क्योंकि मैं इस video में बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स के बारे में बात करूंगा जो मैं भी आपको फेस करना पड़ सकता है जब आप keyboard और mouse को एक साथ अपने mobile phone के साथ कनेक्ट करो। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप अगर चाहो तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले keyboard and mouse या फिर Wired Keyboard and Mouse का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर Bluetooth keyboard and mouse का इस्तेमाल कर सकते हो। आप अगर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले या फिर Wired Keyboard and Mouse का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आपके फ़ोन में USB OTG का सपोर्ट होना चाहिए। आप अगर Bluetooth keyboard and mouse का इस्तेमाल कर रहे हो तो USB OTG उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपके smartphone में USB OTG का सपोर्ट है तो सिंपली आप एक OTG cable को परचेस करके अपने smartphone के साथ कनेक्ट कर लीजिए। जब आप OTG cable को परचेस कर रहे हो तब सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि आपके smartphone में कौन सा USB port available है, मतलब कि USB Type C है या फिर Micro USB है। मेरे smartphone में तो Type C का इस्तेमाल हुआ है, इसीलिए मैं Type C OTG cable का ही इस्तेमाल करूंगा। ये एक Type C to Type A adapter है। मैं इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए अब इस OTG cable को अपने mobile phone के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। अब अगर मुझे सिर्फ keyboard या फिर mouse का इस्तेमाल करना होता, मैं यहाँ पे Wired Keyboard and Mouse की बात कर रहा हूँ, तो मुझे सिर्फ इस keyboard को या फिर इस mouse को अपने mobile phone के साथ इस OTG cable के थ्रू कनेक्ट कर लेना है बस। अब जैसे यहाँ पे मुझे keyboard और mouse को एक साथ simultaneously चलाना है तो इसीलिए मुझे एक USB Hub का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इस दौरान एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, जब आप USB Hub को अपने mobile phone के साथ कनेक्ट कर रहे हो तब इस हब में कोई भी चीज़ कनेक्टेड ना रहे, कोई भी डिवाइस कनेक्टेड ना रहे। इससे बहुत बार आपका mobile phone डिवाइसेस को डिटेक्ट नहीं कर पाता और जिससे ऑब्वियसली प्रॉब्लम होती है। जैसे यहाँ पे USB hubs की बात हो ही रही है तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि USB hubs भी दो तरह के आते हैं। एक है सेल्फ पावर्ड USB hubs जिसमें अलग से पावर प्रोवाइड करना पड़ता है, दूसरा है बस पावर्ड USB hubs, इसमें अलग से कोई पावर प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं होती है, USB port से ही पावर ले लेता है। इसके रिगार्डिंग एक video मैंने पहले ही बनाया था, उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। ऑब्वियसली इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए हम बस पावर्ड USB hubs का ही इस्तेमाल करेंगे क्योंकि वो ज़्यादा कन्वीनियंट होता है और पोर्टेबल होता है। यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, आप अगर सिर्फ इन हब्स के साथ अपने keyboard and mouse का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप USB 2.0 Hubs भी ले सकते हो, USB 3.0 Hubs भी ले सकते हो। पर अगर आप कोई ऐसा डिवाइस कनेक्ट करने वाले हो जो डेटा ट्रांसफर करेगा, जो ह्यूज अमाउंट में डेटा ट्रांसफर करेगा, जैसे कि पेन ड्राइव या फिर यू कह लो थंब ड्राइव या फिर हार्ड ड्राइव वगैरह कनेक्ट करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको USB 3.0 हब्स की ज़रूरत पड़ेगी, आप अगर जल्दी जल्दी ये काम करना चाहते हो तो। यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, आप जो यूएसबी हब को यूज़ कर रहे हो, अगर वो USB 3.0 को सपोर्ट करता है, आप जो डिवाइस इस हब के साथ कनेक्ट कर रहे हो जैसे कि हार्ड ड्राइव वगैरह, वो भी USB 3.0 को सपोर्ट करता है। पर अगर आपका डिवाइस, आपका mobile phone, स्पेशली मैं यहाँ पे बात करूँ आपका mobile phone अगर USB 3.0 को सपोर्ट नहीं करता है तो आपको USB 3.0 की स्पीड नहीं मिलेगी। हर mobile phone की स्पेसिफिकेशन में लिखा हुआ होता है कि वो यूएसबी की कौन से वर्जन पे बेस्ड है। जैसे कि मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ सैमसंग गैलेक्सी 8 प्लस, तो ये फ़ोन USB 2.0 को सपोर्ट करता है अपने USB Type C port में, तो मुझे USB 3.0 की स्पीड ऑब्वियसली इस फ़ोन के साथ नहीं मिलेगी। एनीवे, हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑफ टॉपिक जा रहे हैं, चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो OTG cable हमने कनेक्ट किया था उसके साथ इस हब को कनेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने बस पावर्ड USB hub का इस्तेमाल किया है, तो इसके लिए कोई अलग से पावर रिक्वायरमेंट नहीं है। चलिए अब इस हब के साथ हम keyboard और mouse को एक एक करके कनेक्ट कर देते हैं। That's it. जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने इस mobile phone के साथ कॉर्सेर की K55 keyboard को कनेक्ट कर दिया है, साथ ही साथ लॉजिटेक की G402 mouse को भी कनेक्ट कर दिया है। दोनों ही डिवाइसेस सही सही वर्क कर रहा है। मैं इस keyboard को यूज़ करके डॉक्यूमेंट्स वगैरह इजीली टाइप कर सकता हूँ और इस mouse के इस्तेमाल से मैं इजीली नेविगेट कर सकता हूँ अपने mobile phone में। मैं इस mobile phone को एक स्मॉल कंप्यूटर की तरह मान सकता हूँ। आप जैसा कि देख ही सकते हो, एक छोटा कंप्यूटर, यहाँ पे इसका स्क्रीन काफ़ी छोटा है तो यूज़ करने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, पर एक छोटा कंप्यूटर हम इसको ज़रूर से कह सकते हैं। अगर आपके पास टैबलेट वगैरह है तो इस तरीके से आप कुछ हद तक कंप्यूटर का आनंद उठा सकते हो। तो तरीका बहुत ही सिंपल था, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें और कोई सॉफ्टवेयर वगैरह भी आपको इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है, जैसे कि आपने देख ही लिया। यहाँ पे अगर आप इस हब के साथ कोई पेन ड्राइव वगैरह कनेक्ट करना चाहते हो तो वो भी आप इजीली कर सकते हो। जैसे कि आप देख ही सकते हो यहाँ पे सब कुछ सही सही वर्क कर रहा है। मैंने पेन ड्राइव को कनेक्ट किया है और सब कुछ डिटेक्ट हो रहा है और मैं mouse के इस्तेमाल से ही इस म्यूज़िक को प्ले भी कर रहा हूँ और इस म्यूज़िक को मैं आगे पीछे भी इजीली कर सकता हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि अगर आप हार्ड ड्राइव कनेक्ट कर रहे हो और अगर वो एन टी एफ एस पे फॉर्मेटेड है, N T F S file system में फॉर्मेटेड है, तो आपका mobile phone वो नॉर्मली डिटेक्ट नहीं करेगा। उसको फैट थर्टी टू में फॉर्मेटेड होना चाहिए, FAT thirty two file system में फॉर्मेटेड होना चाहिए। साथ ही साथ अगर आपका हार्ड ड्राइव बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करता हो तो वो आपका mobile phone हैंडल नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पे हम जो USB hub use कर रहे हैं वो बस पावर्ड USB hub है। तो आपका mobile phone जितना पावर प्रोवाइड कर रहा है उस पावर को ही ये जो USB hub है वो अलग-अलग डिवाइसेस पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। अगर आपका हार्ड ड्राइव बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है तो आपका mobile phone उसको पावर डिलीवर नहीं कर पाएगा, ये हब भी उसको डिलीवर नहीं कर पाएगा, तो हार्ड ड्राइव वर्क नहीं करेगा।
अगर आपके पास एक सेल्फ पावर्ड यूएसबी हब है तो ये काम आसानी से पॉसिबल है। पर सेल्फ पावर्ड यूएसबी हब में भी आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि जो हार्ड ड्राइव आप कनेक्ट कर रहे हो वो फैट थर्टी टू फाइल सिस्टम में फॉर्मेटेड हो। अगर N T F S file system में फॉर्मेटेड होगा, जो जनरली हार्ड ड्राइव्स होते हैं, वो आपको मोबाइल फ़ोन डिटेक्ट नहीं करेगा, नॉर्मली डिटेक्ट नहीं करेगा। आपको अलग से कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर नहीं एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ बस पावर्ड यूएसबी हब्स, कुछ सेल्फ पावर्ड यूएसबी हब्स और साथ ही साथ कुछ माउस और कुछ कीबोर्ड्स की भी मैं लिंक्स दे रहा हूं, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। इससे मेरे चैनल को थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, आप अगर 2.4 गीगाहर्ट्ज वाले यूएसबी Keyboard and Mouse की कॉम्बो यूज़ कर रहे हो तो आपको अलग से कोई हब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, कोई यूएसबी हब की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली इस रिसीवर को अपने smartphone की OTG cable के साथ कनेक्ट कर दीजिए और आपका काम हो जाएगा। एंड लास्टली, अगर आप वायर्ड Keyboard and Mouse का इस्तेमाल कर रहे हो तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो बैटरी है वो ज़्यादा कंज्यूम होगी, क्योंकि यहाँ पे ऑब्वियसली जो माउस है, जो Keyboard है, वो थोड़ा सा तो पावर कंज्यूम करेगा ही, वो आपके मोबाइल फ़ोन से ही करेगा, मोबाइल फ़ोन के बैटरी से ही करेगा, तो आपका मोबाइल फ़ोन थोड़ा सा कम चलेगा ऑब्वियसली। तो बस मुझे उम्मीद है आपको video के पसंद आया होगा, आपको पता चल गया होगा किस तरीके से आप अपने smartphone में Keyboard and Mouse को simultaneously यूज़ कर सकते हो और साथ ही कुछ और डिवाइसेस को भी अपने smartphone के साथ कनेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ आज की इस video को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मुझे उम्मीद है आपको video को पसंद आया होगा। अगर आपको video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल है उसको जरूर टैप कर दीजिएगा। इससे जो है मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसी के साथ इस video को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। देने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.